तो दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि कल रात से एक नोटिफिकेशन जो है वो डिफरेंट Social media sites पे वायरल हो रही थी, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर के ज़रिए निकाली गई थी, जहां बताया गया था कि ban on creation of new post, और इसकी वजह से स्टूडेंट्स के अमंग एक फोबिया, डर या एक डाउट सा क्रिएट हो गया था। पैनिक कर रहे थे बच्चे कि सर जो जेके एस एस बी की क्लास फोर वैकेंसीज हैं, पंचायत अकाउंट असिस्टेंट वैकेंसीज हैं या फिर जेके बैंक के वैकेंसीज हैं, आने वाले समय पे एक साल के लिए लगभग उनके बीच में क्या उनका एग्ज़ाम जो है वो होगा या नहीं होगा। इवन सुबह से कॉल्स, मैसेजेस इसी वजह से आ रहे हैं। आ, मुझे ये नहीं समझ आती कि आ, जो नेशनल लेवल पे भी बड़े-बड़े YouTube चैनल्स हैं वो क्यों इतने जल्दी पैनिक करके उन्होंने भी वीडियोस क्रिएट कर दी स्टूडेंट्स के अमंग फोबिया, डर, एक पैनिक क्रिएट कर दिया सिर्फ व्यूज़ के लिए, बता दिया बच्चों को कि अब कोई वैकेंसीज आने नहीं वाली। बट मैं हमेशा से बोलते आ रहा हूँ आपको सब्र रखना बहुत ज़रूरी है, पैनिक नहीं किया करो ऐसी सिचुएशंस पे। हमें भी जब चीज़ें क्लियर होंगी तो ही हम YouTube Channel के ज़रिए आप तक वो नोटिफिकेशन पहुँचाएंगे, बिकॉज हमारा कोई मोटिव नहीं है और किसी की तरह हम फेक नोटिफिकेशंस को एक्सप्लेन करके ये चीज़ें नहीं करना चाहते। तो हमेशा से हमें बोलता आ रहा हूँ, वेट करो, बहुत ज़रूरी है चीज़ों के ऊपर वेट करना, पैनिक नहीं करने की ज़रूरत। तो दोस्तों, आपका ये जो डाउट था वो Ministry of Finance ने ट्वीट करके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से वो क्लियर किया है। मैं आपको बताता हूँ कि जो कल नोटिफिकेशन आई थी वो क्या थी, आपके सामने वही नोटिफिकेशन है। देखो सब्जेक्ट क्या है, expenditure management for the economy measures. Basically हुआ क्या है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से आपको पता है बहुत खर्चा हो रहा है हमारी कंट्री का, इवन डिफरेंट कंट्रीज़ का। बिकॉज एक कोविड नाइन्टीन का जब एक सिंगल पर्सन के ऊपर टेस्ट भी करना होता है, उसकी जो किट आती है, आ, मैं रैपिड जो टेस्ट हो रहा है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो नॉर्मल टेस्ट होते हैं जिसमें समय भी लगता है रिपोर्ट आने में, लगभग चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये खर्चा आता है एक, एक किसी भी पर्सन के ऊपर। तो ऐसे में कितने टेस्ट हो चुके हैं और कितना खर्चा हमारा हो चुका है, इस वजह से एक्सपेंडिचर की मैनेजमेंट के लिए कि इंडिया की Economy जो है किसी हद तक बचाई जा सके, और क्योंकि सभी काम जो है वो बंद है, कोई बिजनेस सही तरीके से चल नहीं रहा था, अभी हाल ही में चलना शुरू हुआ है जब रिलैक्सेशन हुई, बट बहुत लॉस हुआ Economy का, इसलिए ये फर्दर Economy मेजर्स लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों, एक जो मेन पॉइंट था जहां से डाउट क्रिएट हो रहा था वो ये आ गया आपके सामने, क्रिएशन ऑफ पोस्ट के ऊपर। ए पॉइंट अगर आप देखो, बोला जा रहा है there will be ban on creation of new post expect except with approval of department of expenditure in ministries और departments, attached offices, subordinate offices, statutory bodies and autonomous bodies. एक इसने क्रिएट किया डाउट कि बैन है लगाया जा रहा है क्रिएशन ऑफ न्यू पोस्ट के ऊपर, और एक्सेप्ट अगर आप अप्रूवल जो है वो लेते हो, ये कौन सा डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर। तो तीसरा पॉइंट इसने भी एक डाउट क्रिएट किया कि अगर कोई पोस्ट जो है वो क्रिएट हुई है एक सात दो हज़ार बीस के बाद, और अगर अप्रूवल नहीं लिया गया डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का और अभी वो फिल भी नहीं हुई है, तो वो एग्जाम्स नहीं होंगे, वो पोस्ट अभी फिल नहीं होंगी। तो अब आपको मैं बता दूं, इस ये जो दो पॉइंट्स थे इसने कन्फ्यूजन क्रिएट की बच्चों के among, but Ministry of Finance ने आपकी वो कन्फ्यूजन को क्लियर किया है। आइए देखते हैं उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से क्या ट्वीट किया है।
तो दोस्तों ये Ministry of Finance ने अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है, यहाँ बताया है, क्लैरिफिकेशन दी है। टॉपिक का सब्जेक्ट ही देख लो, जो भी दिया है क्लैरिफिकेशन। तो क्योंकि इनको भी पता है कि स्टूडेंट्स के अमंग एक डाउट क्रिएट हो गया था, बच्चे ट्वीट कर रहे थे, सो, सोशल जो प्रोटेस्ट है वो कर रहे थे, तो इन्होंने बोला है कि कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, there is no restriction और ban on filling up of government post या post in government of India. Normal recruitments जो होती हैं, चाहे वो नॉर्मल गवर्नमेंट एजेंसीज के ज़रिए, चाहे वो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की हो, यूपीएससी की हो, ये जो आईएएस के एग्जाम्स भी होने वाले हैं, या रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबीज़ की हो, ये स्पेसिफिकली इसलिए भी मेंशन किया है क्योंकि अभी हाल ही में एक नोटिफिकेशन आरआरबी की भी आई है, मैंने वीडियो बना के आपको क्लियर की है। तो will continue as usual without any curbs, वो कंटिन्यू होगी जैसे वो नॉर्मली होती है, बिना किसी कर्ब्स के, बिना किसी रुकावट के। और नीचे जो इन्होंने नोटिफिकेशन एक्सप्लेन की है या दिखाई है, ये वही है जो मैंने अभी आपको बताई। और इसी के साथ अगर मैं बताऊं आपको एक जो और इन्होंने ट्वीट किया है वो ये कि जो डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर का जो सर्कुलर आया था चार सितंबर का, जो मैंने अभी बताया आपको, वो डील करता है सिर्फ internal procedure for creation of post and doesn't in any way affect और कर्टेल रिक्रूटमेंट। कह रहे हैं वो जो डिपार्टमेंटल पोस्ट होती है ना उनके लिए है, ये जो नॉर्मल पोस्ट जो होती हैं, जो नॉर्मल वैकेंसीज आती हैं रिक्रूटमेंट एजेंसीज के ज़रिए, जो नॉर्मल पब्लिक के लिए होती है, पब्लिक डोमेन में आती है, उनके लिए नहीं है, डिपार्टमेंटल पोस्ट के लिए है। तो इन्होंने बिल्कुल क्लियर किया। I hope अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि जो जेकेएसएसबी पंचायत अकाउंट असिस्टेंट हो, क्लास फोर्थ हो या जेके बैंक की वैकेंसीज हैं, उनके जो एग्जाम्स आने वाले समय पे वो होंगे। और कब होंगे मैंने आपको पहले भी बताया है, नवंबर दिसंबर से पहले होने के चांसेस कम है। फिर भी अगर कोई नोटिफिकेशन आती है तो हम आप तक वो नोटिफिकेशन एक्सप्लेन करेंगे, पहुंचाएंगे। अपनी तैयारी जो है वो आप कंटिन्यू रखें, जिस तरह से आप पढ़ रहे हैं, बहुत बढ़िया रिस्पॉन्स आप सभी का, पढ़ते रहे। और मैं आपको ज़रूर बोलूँगा, आप यही ट्विटर हैंडल जो है इनका Ministry of Finance का, यहाँ जाके नीचे रीट्वीट ज़रूर करो और इनको बताओ कि भाई वैकेंसीज़ की क्रिएशन नहीं हो रही है, जो पहले भी आई हैं, एग्ज़ाम्स नहीं हो रहे हैं, और ऐसे में जो आईबीपीएस की भी वैकेंसीज आई हैं जिन बैंक्स ने रिपोर्ट नहीं किया उनको भी बोला जाए कि वो रिपोर्ट करें। तो यहाँ पर आप कोई भी डाउट होता है वो उनको पहुँचाओ, बताओ, क्योंकि आज के समय पे आपको पता है कि अपनी हक के लिए लड़ना बहुत ज़रूरी हो गया है। Because जब तक आप बोलोगे नहीं पता नहीं चलेगा, आजकल का सिनेरियो ऐसा है, उनको नहीं पता चलेगा आपको ज़रूरत किस चीज़ की है। तो हालांकि अगर पता होगा भी तो वो इसे इग्नोर करते हैं। तो बार बार जब आप प्रोटेस्ट करोगे, चाहे वो सोशल हो या Social media पे, या फिर आप पब्लिकली आके भी कर रहे हो कोविड नाइन्टीन के बाद, तो वो उनको पता चलता है और उसको उस पर उनको कदम उठाना पड़ता है, क्योंकि पब्लिक इमेज जो है उनकी बुरी हो रही होती है, ख़राब हो रही होती है, बिगड़ रही होती है। तो ये आपको प्रोटेस्ट करना जो है बहुत ज़रूरी है, तभी आपको आपका हक मिल पाएगा। आज का समय ऐसा ही है और हमें चलना पड़ेगा इसके साथ। तो दोस्तों आज के लिए लगता है इतना ही। I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा, क्लियर हो गया होगा, सॉरी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, शुक्रिया।